त्योहार के मौसम को देखते हुए खाने के तेल के लिए सरकार ने अपनी तैयारी और तेज कर दी है। जहां एक तरफ आयात बढ़ाने के लिए इंपोर्ट ड्यूटी कम की गई है, वहीं खाने के तेल की कीमतों में नरमी लाने के लिए सरकार की तरफ से एक और पहल की जा रही है। इसमें तेलों की कीमतों और स्टॉक पर पहले से ज्यादा बेहतर तरीके से निगरानी हो सकेगी। सरकार इस सब की जानकारी के लिए edibleoil portal शुरू करने जा रही है। इस पोर्टल में स्टॉक की उपलब्धता और कीमतों में ट्रांसपेरेंसी रहेगी। सरकार का मानना है कि इससे तेल की कीमतों को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी और बाजार में भी संतुलन बना रहेगा। खाने वाले तेल को लेकर सरकार समय पर कदम उठाती रही है। इसके बावजूद महंगाई को देखते हुए सरकार ने नई रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है। मंत्रालय के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक खाद्य तेल और तिलहन के स्टॉक के लिए जल्द ही नया पोर्टल लॉन्च किया जा रहा है। इस पोर्टल पर 13 तरह के ऑयल और सीड की जानकारी होगी। इस पोर्टल पर तिलहन की कीमतों और स्टॉक की डिटेल हर एक सप्ताह अपडेट होगी। साथ ही हर हफ्ते पोर्टल के जरिए डाटा भी जारी होगा। इससे सरकार को तेलों का स्टॉक और उसकी कीमतों के बारे में जानकारी लगातार मिलती रहेगी। साथ ही बाजार चल रहे कीमती पर भी सरकार को सही जानकारी मिल पाएगी। जानकारी मुताबिक इस पोर्टल पर अपडेट देने के लिए प्रोड्यूसर्स को लॉगिन बनाना होगा और वो इसकी जानकारी शेयर करेंगे। लेकिन इस पोर्टल पर उपलब्ध जानकारी की डिटेल सिर्फ सरकारी डिपार्टमेंट ही देख सकेंगे, ताकि कोई इस आंकड़े का गलत इस्तेमाल ना कर सके। सरकार के इस फैसले से जमाखोरों पर निगरानी रखी जा सकेगी। लगातार एक साल से खाने के तेलों की कीमतों में जबरदस्त तेजी आई है। सरकार ने कीमत पर नियंत्रण के लिए समय समय पर कदम भी उठाया। लिहाजा से इंपोर्ट ड्यूटी से राहत जैसे कई कदम उठाए गए। अब सरकार ने edibleoil और ऑयल सीड के स्टॉक की एग्रेसिव मॉनिटरिंग का प्लान तैयार कर लिया है। सरकार का मानना है कि प्राइस और स्टॉक की हर हफ्ते जानकारी मिलने से एक ट्रांसपेरेंसी मिलेगी और ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी भी। तेल की कीमतों को काबू में लाने का ये अहम कदम है। सरकार ये मानकर चल रही है कि आम सामानों की तरह इस पोर्टल के जरिए जमाखोरी करने वालों पर भी लगाम लगाने में कामयाबी मिलेगी। मंत्रालय सूत्रों के मुताबिक सरकार ने इसके लिए शुक्रवार को एक बड़ी बैठक की थी। इसमें सभी स्टेक होल्डर्स को पोर्टल के बारे में ट्रेनिंग दी गई और सारी प्रक्रिया से संबंधित जानकारी बताई गई। इसमें Food and Public Distribution Department के जॉइंट सेक्रेटरी के अलावा राज्यों के फूड सेक्रेटरी और फूड कमिश्नर शामिल थे।
इस बैठक में खाद्य तेल प्रसंस्करण संघ के प्रतिनिधि भी मौजूद हुए। सबने अपनी बातें रखी और पोर्टल का लॉन्च होने का रास्ता साफ हो गया, यानी अगले सप्ताह इसे लॉन्च किया जा सकता है। इससे आने वाले त्योहारों में खाने वाले तेल को लेकर कोई परेशानी नहीं होगी। Bureau report, Market Times TV.